छः इजी स्टेप्स में शुरू करें chicken shawarma business और कमाइए मोटी इनकम महीने के। दोस्तों, अगर आप फूड इंडस्ट्री में नए हैं और सेफ फूड बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो shawarma business बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। ये कम पैसे में लिमिटेड मेनू के साथ स्टार्ट करने वाला अच्छा बिजनेस ऑप्शन है फूड सेक्टर में। अब बात करते हैं ये कि कम इन्वेस्टमेंट में आ, मतलब कम से कम कितना इन्वेस्टमेंट आपको जो है इस बिज़नेस में लगने वाला है, साथ ही प्रॉफिट कितना आपको देखने को मिलेगा, लोकेशन कैसा होना चाहिए, किन-किन चीज़ों की, किन-किन उपकरणों की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है, सारा कुछ इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इस बिज़नेस के बारे में अगर आपको पूरी जानकारी नहीं है तो ये बिज़नेस जो है वो आप आधी अधूरी जानकारी के साथ स्टार्ट नहीं कर सकते। और सिर्फ ये बिज़नेस ही नहीं, किसी भी बिज़नेस में आपको पहले उस बिज़नेस की जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए सबसे पहले आपको इस बिज़नेस से जुड़ी जानकारी आपको हासिल करनी है, जैसे कि आपको किन-किन चीज़ों के, किन-किन मसालों के, किन-किन उपकरणों की ज़रूरत पड़ेगी। साथ ही chicken shawarma business स्टार्ट करने के लिए इस चिकन शौरमा बनाना आना चाहिए, तो अगर आपको आता है या नहीं आता है, इस सब आपको जानना होगा। अगर नहीं आता है तो खुद सीखना चाहते हैं तो वो सीखना होगा, वरना अगर कुक रखना चाहते हैं तो फिर उसकी तलाश करनी होगी। बहुत सारा कुछ इस बिज़नेस से जुड़ा इन्फॉर्मेशन आपको कलेक्ट करना होगा। साथ ही इस बिज़नेस को किस लोकेशन में, कैसे लोकेशन में स्टार्ट करने से अच्छा सेल होगा, अच्छी इनकम होगी, ये भी आपको जानकारी हासिल करनी होगी। ये सारा चीज़ जानकारी हासिल करने के बाद ही आप इस बिज़नेस को शुरू कर सकते हैं, जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। अब बात करते हैं कि इस बिज़नेस को करने के लिए क्या कोई लाइसेंस भी लगता है, तो देखिए लाइसेंस आपको कुछ लगते हैं, जैसे कि F S S A I licence लगता है, फायर सेफ्टी लाइसेंस लगता है, हेल्थ लाइसेंस लगता है, लोकल म्युनिसिपल अथॉरिटी लाइसेंस लगता है, जी एस टी नंबर लगता है। ये कुछ ऐसे लाइसेंस हैं जो आपको ज़रूरी होते हैं ताकि आने वाले समय में आप जो है किसी कानूनी दाव पेच में ना फंसे, किसी कानूनी तरफ से आप समस्या में ना आए। अब बात ये भी करते हैं कि किस तरह से इस बिज़नेस को आप स्टार्ट करना चाहते हैं, ये आपको तय करना होगा। जैसे कि ठेले पे स्टार्ट करना है, स्टॉल पे स्टार्ट करना है, या फिर किसी जगह पे शॉप रेंट पे लेके वहाँ से स्टार्ट करना है, ये आपको तय करना होगा। और फिर उस हिसाब से जहाँ भी जैसा भी जिस तरह से भी आप स्टार्ट करना चाहते हैं वहाँ पे आपको ये देखना होगा कि वहाँ का जो लोकेशन है वो कैसा है, क्योंकि ये किसी भी बिज़नेस में लोकेशन मायने बहुत रखता है। तो इसीलिए लोकेशन आपको अच्छा तय करना होगा। लोकेशन ऐसा होना चाहिए जैसे कि जो ऑफिस एरिया है वहाँ के आसपास आप जो है स्टार्ट कर सकते हैं, कॉलेजेस के आसपास स्टार्ट कर सकते हैं, भीड़-भाड़ वाले जो एरिया हैं जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का दिन भर आना जाना रहता है, ऐसे एरिया में स्टार्ट कर सकते हैं। मेन मार्केट जो है आपके शहर में, आपके एरिया में, वहाँ पे आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस तरह के लोकेशन पे अगर आप स्टार्ट करते हैं तो आपको ज़्यादा इनकम होगा। साथ ही अब बात करते हैं कि इक्विपमेंट्स के रूप में किन-किन चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए, high quality shawarma making machine आपको चाहिए होगा, जैसे कि मैं आपको बता दूं shawarma machine with cabinet, या फिर शौरमा मशीन टेबल टॉप या फिर shawarma machine table top Indian वाला, साथ ही और भी कुछ छोटी बड़ी चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको चाहिए और बेसिकली मेन जो है वो शौरमा मेकिंग मशीन ही है, ठीक है। बाकी छोटी बड़ी बर्तनें, उसके बाद और छोटे बड़े थाली, ग्लास, चम्मच, ये वो वो सब तो चाहिए ही, साथ ही जिसमें बनाएंगे वो गैस वगैरह चाहिए ही, लेकिन मेन जो है वो शौरमा मेकिंग मशीन आपको चाहिए होगा। तो ये सब चीज़ें आपको ख़रीदनी होंगी, अरेंज करनी होंगी। साथ ही जैसा मैंने शुरू में कहा था कि आपको खुद को बनाना आता है या नहीं आता है, ये आपको देखना होगा। अगर आप खुद बनाना चाहते हैं तो फिर आपको अगर आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता है तो आपको सीखना होगा। और अगर आप चाहते हैं कि आप कुक रख कर आप जो है इस बिज़नेस को शुरू करेंगे तो फिर आपको कुक अरेंज करना होगा ताकि इस बिज़नेस में जो है आप कुक रख कर स्टार्ट कर सके। जो और कुक भी जो रखेंगे वो एक्सपर्ट होना चाहिए शौरमा में, तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी होगी। साथ ही अब आपने जो है एक बार अगर बिज़नेस स्टार्ट कर दिया तो अपने बिज़नेस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने शहर में आपको पॉपुलर करवाने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए आपको अपने ब्रांड की, अपने बिज़नेस की मार्केटिंग करनी होगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुँचे और आपका ज़्यादा से ज़्यादा सेल हो सके। साथ ही एक और चीज़ है, क्योंकि ये जो है फूड सेक्टर में आता है तो आप जो है इसे ऑनलाइन ज़ोमैटो स्विगी से भी जुड़कर आप जो है इसे ऑनलाइन भी बेचकर अच्छा खासा इनकम आप जनरेट कर सकते हैं। ऑफलाइन तो आपका इनकम होगा ही, साथ ही ऑनलाइन भी जो ऑर्डर आएंगे उससे भी आपको अच्छा खासा इनकम देखने को मिल जाता है। अब असली चीज़ की बात करते हैं इन्वेस्टमेंट, कि आप छोटे लेवल पे स्टार्ट करें या बड़े लेवल पे स्टार्ट करें। छोटे से ठेले पे स्टार्ट कीजिए, स्टॉल पे स्टार्ट कीजिए या फिर शॉप रेंट पे लेके बड़ा सा या छोटा सा किसी भी तरीके से आप जो है रेस्टोरेंट के रूप में स्टार्ट कीजिए, जैसा भी स्टार्ट कीजिए तो आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो देखिए कम से कम की अगर बात करें तो पचास हज़ार से अस्सी हज़ार तक का कम से कम इन्वेस्टमेंट करके आप इस बिज़नेस को ईज़िली स्टार्ट कर सकते हैं। अब बात प्रॉफिट की अगर करें तो देखिए महीने के अगर शुरुआती दौर में भी अगर देखें तो भी कम से कम की अगर बात करें तो भी पच्चीस से तीस हज़ार तक ईज़िली आप कमा सकते हैं इस बिज़नेस से शुरुआती दौर में महीने के। पर शर्त यही है कि लोकेशन अच्छा होना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सेल हो और सेल पर ही आपका प्रॉफिट जो है वो निर्भर करता है।